Hello friends, I am Indrajeet and you are very welcome my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में cmcldp 2022-23 के एडमिशन की बात करने वाले हैं। इसकी यूनिवर्सिटी का नाम है महात्मा गांधी चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी। ओके, पाठ्यक्रम में मुख्यमंत्री सामुदायिक नेतृत्व क्षमता विकास पाठ्यक्रम। ओके, आप इसके 2023-24 के जो एडमिशन है, प्रवेश है, वो शुरू हो चुके हैं। BSW first year में आप एडमिशन ले सकते हैं, MSW first year में आप एडमिशन ले सकते हैं। कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, क्या फीस पेमेंट लगने वाली है, सब कुछ जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप लोगों ने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। cmcldp 2000 देख सकते हैं 2023-24 के जो प्रवेश है शुरू हो गए हैं। आप जब भी वेबसाइट ओपन करेंगे, वेबसाइट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए, आप अपना जो पंजीयन है वो कर सकते हैं। सबसे पहले आप पंजीयन करेंगे। यहाँ पर मैं दोनों रजिस्ट्रेशन करके बताने वाला हूँ किस प्रकार से आपका यहाँ पर जो पंजीयन है वो कर पाएंगे। ओके, तो पंजीयन सबसे पहले BSW की प्रोसेस देखिए, उसके बाद मैं आप लोगों को MSW की प्रोसेस दिखाऊंगा कि किस प्रकार से यहाँ पर आप अपना जो पंजीयन है वो कर पाएंगे। अगर आपने ट्वेल्थ पास है, ऐसे कैंडिडेट है फ्रेंड्स जो आप रेगुलर जो स्कूल है यानी कि रेगुलर आप कॉलेज नहीं जा सकते, तो ऐसे स्टूडेंट के लिए यह बहुत अच्छा कोर्स है। आपको सिर्फ संडे कॉलेज जाना पड़ेगा। ओके, तो संडे कॉलेज जाना रहता है BSW MSW के लिए, और ये रेगुलर डिग्री रहती है, सरकारी मान्यता प्राप्त डिग्री है, सरकार से मान्यता प्राप्त डिग्री है। यह बहुत ही अच्छी, मतलब जो डिग्री बात करें तो बहुत अच्छी BSW की बहुत अच्छी जो चल रहा है अभी स्कोप इसका चल रहा है फ्रेंड्स। जैसे कि अभी जो बात करें तो युवा कौशल कमाई योजना में भी यह डिग्री मांगी गई है, तो अभी इसका स्कोप है चल रहा है और बाद में भी इसका हो सके तो स्कोप चलेगा ज़रूर। MSW के भी जहाँ पर एडमिशन है वो शुरू हुए हैं, इसका भी पंजीयन करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। दिशा निर्देश ये दोनों आप लोगों को लास्ट में दिखाने वाला हूँ, कौन कौन से दिशा निर्देश है MSW BSW के। ओके, तो सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप लोगों को 100 रुपये की फीस पेमेंट है वो करनी पड़ेगी। आप यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, पंजीयन हेतु नवीन उम्मीदवार हेतु क्लिक करें। आप इस प्रकार से आप क्लिक करेंगे। आप BSW, अगर आप 12वीं पास है तो आप क्या करेंगे, BSW करेंगे। अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिए, आपने किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन कर लिए, चाहे BA हो, BSc हो, BCom हो, BEd हो, किसी भी सब्जेक्ट से आपने बीएससी कर रखी है तो आप एमएसडब्ल्यू के लिए एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपने बारहवीं कर रखी है तो आप बीएसडब्ल्यू कर सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट से आपने कर रखी हो आप अपना जो प्रवेश है वो ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस किस प्रकार है। व्यक्तिगत जानकारी में अपना नाम लिखेंगे, आप वही नाम एंटर करेंगे फ्रेंड्स जो आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट में है। आप किसी भी प्रकार की स्पेलिंग की मिस्टेक ना करेंगे। ओके, तो नाम आप वहीं एंटर करेंगे जो दसवीं और बारहवीं की मार्कशीट में है। पिता का नाम भी वहीं एंटर करेंगे जो सेम नाम आपकी मार्कशीट में टेंथ ट्वेल्थ में। ओके, जन्म तिथि, ओके, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे कैलेंडर के हिसाब से। यहाँ कैलेंडर का ऑप्शन है और यहाँ पर क्लिक करके ओके इस प्रकार से आप अपना जो डेट ऑफ बर्थ है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आपका जन्म दिनांक हो। तो आप इस प्रकार से अपना जो जन्म दिनांक है वो सिलेक्ट करेंगे। ओके, उसके बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, आप लिंग यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। आप पुरुष हो तो पुरुष वाले ऑप्शन पर, महिला हो तो महिला वाले ऑप्शन पर, इस प्रकार से आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपकी रजिस्ट्रेशन की फ़ीस है वो सौ रुपये है लगने वाली है। आप किसी भी कैटेगरी के हो, आप यहाँ पर जो आपकी कास्ट है S C O B C general जो भी हो, अगर आप सामान्य वर्ग के हो तो यू आर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। एस सी एस टी वाले जो कैंडिडेट है वो अपनी जो कैटेगरी इस प्रकार से सिलेक्ट कर लीजिएगा। पिछड़ा वर्ग वाले ओ बी सी वाली कैटेगरी सिलेक्ट कीजिएगा। ओके, अब यहाँ पर क्या ई डब्ल्यू एस श्रेणी में आते हैं, अगर आते हो तो आप यस कीजिएगा, वरना नो कर सकते हैं। ओके, आधार क्रमांक घोषणा यहाँ पर आपके सामने है, यहाँ पर यस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद क्या करना है, आपको आधार क्रमांक, यहाँ पर पहला ऑप्शन है आपके सामने आधार क्रमांक, तो यहाँ पर आपका जो भी आधार कार्ड नंबर है वो एंटर, पूरा बारह डिजिट का जो भी आधार कार्ड नंबर है आपका वो एंटर कर देना है। मतदाता पहचान पत्र में जो आपका नंबर है, ओके, आप मतदाता परिचय पत्र आप ओपन करेंगे तो उसमें आपको सबसे ऊपर जेड से स्टार्ट होगा सीरियल नंबर जो भी, तो वो आप एंटर कीजिएगा। समग्र आईडी नंबर यहाँ पर दर्ज करेंगे। ओके, उसके बाद क्या आप विकलांग हैं, तो अगर आप विकलांग हो तो हाँ करना, वरना नो कर दीजिएगा। ओके, इसके बाद आप क्या करेंगे, आपकी ईमेल आईडी एंटर करेंगे। आप ईमेल आईडी एंटर कीजिएगा, जिससे कि आपको आगे की प्रोसेस में दिखाऊंगा क्या करना है। जैसे कि आपको एडमिशन लेने के बाद आपको ईमेल आईडी बहुत ज़्यादा काम आएगी। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर, ओके, जो आप डेली यूज़ करते हैं वही मोबाइल नंबर आप लोगों को एंटर करना है। ओके, तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे। पत्राचार पता, पत्राचार पता में आपको पूरा एंटर कर देना है, जैसे कि मकान नंबर चौवालीस, विलेज, जो भी आपका विलेज का नाम, पोस्ट, ओके, तहसील, डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद यहाँ पर जो भी एमपी से हो, और उसके बाद पिन कोड नंबर, यहाँ पर एक ऑप्शन आता है पिन कोड नंबर का, तो यहाँ पर आप लोग पिन कोड नंबर एंटर करेंगे। ओके, अब उसके बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर एक ऑप्शन आता है संभाग का, ओके, ये संभाग आपका जो भी लगता हो इस प्रकार से आप संभाग सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका ज़िला, ओके, जो ज़िला है इस प्रकार से सिलेक्ट करेंगे। आपका विकास खंड यानी कि जो आपकी तहसील है इस प्रकार से सिलेक्ट करेंगे। आपकी ग्राम पंचायत क्या है, ओके, आपकी जो भी ग्राम पंचायत है वो आप अपनी यहाँ से सिलेक्ट कीजिएगा। ओके, जो भी आपकी ग्राम पंचायत है आप इस प्रकार से सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, अब ये चीज़ें आप इस प्रकार से सिलेक्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आता है, हम अभी बी एस डब्ल्यू का जो रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो यहाँ पर आप ट्वेल्थ, ओके, ट्वेल्थ ही मांगा गया है, मतलब आपको ट्वेल्थ ही रहने देना है। जो भी सब्जेक्ट से आपने कर रखी है बारहवीं, वो सब्जेक्ट यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद मैथ्स है, ओके, बायो है, कॉमर्स है, होम, सारे सब्जेक्ट है, आर्ट्स है, सारे सब्जेक्ट है। तो जो भी सब्जेक्ट से आपने, ओके, जो भी सब्जेक्ट से आपने कर रखी है बारहवीं, वो सब्जेक्ट आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। आप यहाँ पर उसके बाद महाविद्यालय का नाम, यानी कि आपने कौन सी स्कूल से कर दी, तो वो स्कूल का नाम आप यहाँ पर दर्ज कीजिएगा। आपको इंग्लिश में कैपिटल लेटर में एंटर कर देना है। ओके, तो बोर्ड का नाम या फिर आप बोर्ड का नाम भी एंटर कर देंगे, जैसे कि आप एमपी बोर्ड से करिए, ओके, सीबीएसई बोर्ड से करिए, तो जो भी बोर्ड है तो आप एमपी बोर्ड भोपाल इस प्रकार से भी कर सकते हैं। उत्तीर्ण वर्ष यहाँ पर आप जब भी पास करिए 2016, 2013 जो भी करिए, 2012, तो यहाँ पर आप उत्तीर्ण वर्ष डालेंगे। प्रतिशत जितने परसेंटेज बारहवीं में बने वो बारहवीं की जो परसेंट एंटर करेंगे। उसके बाद अपना रोल नंबर एंटर करेंगे। दस्तावेज क्रमांक में सबसे ऊपर आपको मार्कशीट नंबर देखने को मिलेगा, तो आप मार्कशीट के नंबर डाल सकते हैं या फिर इसे छोड़ भी सकते हैं। आप सिर्फ प्रतिशत डालिएगा, उत्तीर्ण वर्ष डाल दिएगा। रोल नंबर अगर डालना चाहे अनुक्रमांक में तो अपना अनुक्रमांक में रोल नंबर डाल दीजिएगा। उसके बाद आगे की प्रोसेस छोड़ दीजिएगा। आप क्या देखिए अन्य जानकारी यहाँ पर, क्या आप स्वयं सेविक संगठन के प्रतिनिधि है, अगर हो तो यस करना वरना नो कर दीजिएगा। स्वयं संगीत संस्था का नाम एंटर करना है, अगर हाँ करेंगे तो उसका नाम एंटर करना पड़ेगा। ओके, अगर हो तो प्रस्फुटन समिति से है, अगर छात्र है तो हाँ करना है, या फिर स्वयं प्रेरित छात्र है, ओके, जो भी है तो आप सिलेक्ट करेंगे और सारी जानकारी यहाँ पर एंटर करेंगे। एक्सपीरियंस हो तो एक्सपीरियंस की जानकारी भी आप डालेंगे। स्वयं का फ़ोटो अपलोड करें। अब क्या करना है फ्रेंड्स, आप एक ऐप से डाउनलोड कर लीजिएगा। आपको मोबाइल से आप फॉर्म फिल करते हैं तो आप जो फ़ोटो साइज का एक एप्लीकेशन होता है, जैसे के बी टू एम बी में एक ऐप से डाउनलोड कर लीजिएगा और उसमें आप एक एम बी से कम में आपकी जो फ़ोटो है, पासपोर्ट साइज फ़ोटो आप पिकार्ट से एडिट कर लीजिएगा। पिकार्ट एप्लीकेशन एडिट कर है आपके पास जो भी, तो उसे पिकार्ट से आप जो फ़ोटो है आप एडिट करेंगे, पासपोर्ट साइज की फ़ोटो लेंगे, उसको एडिट करके एक एम बी में अपलोड कर देना है। अटैच अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है तो अटैच हो जाएगी। बारहवीं की मार्कशीट अपलोड अपलोड कर देना है। आपको इस स्क्रीन ये करना है फ्रेंड्स, आप लोगों को स्कैन कर लेना है और स्कैन ऐप से डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपकी मार्कशीट को स्कैन कर लेना है और यहाँ पर एक एम बी में उसे अपलोड कर देना है। आप जो एम बी में करने की अगर आपको दिक्कत आती है तो आपको ऐप्स देखने को मिल जाएगी। ओके, ऐप्स देखने को मिलेगी। ऐप्स की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, आप वहां से अपने जो साइज है एम बी टू के बी में कर सकते हैं। जाति प्रमाण पत्र अपलोड कर देंगे एक एम बी के से कम है इसमें। उसके बाद यहाँ पर देखिए, विकास खंड में अध्ययन हेतु इच्छित, आप कहाँ पर ये कोर्स करना चाहते हैं। अगर आप जॉब करते हैं तो वहाँ पे आज अगर मान लीजिए कि आप मध्य प्रदेश में जॉब करते हैं तो वहीं के आसपास का सेंटर है, सिलेक्ट कर लीजिएगा। या फिर आप अगर आप गांव में हैं तो गांव में आसपास जो भी जहाँ पर भी ये हो रहा है कोर्स, जैसे कि पता करना है तो आपको क्या करना है, आपका संभाग सिलेक्ट करना है। जहाँ पर भी आप कोर्स करना चाहते हो आप नज़दीकी सेंटर सिलेक्ट कर लीजिएगा। ओके, तो खरगोन में यहाँ पर जितने भी ब्लॉक है इन ब्लॉकों में कोर्स है वो संचालित हो रहा है, तो इस प्रकार से आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। आप क्या करना है, ये कैप्चा है थ्री फोर सिक्स टू फोर, यहाँ पर एंटर करेंगे और सबमिट बॉक्स पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो आपके पास फाइनली सबमिट का एक ऑप्शन आएगा और उसके बाद आप नेट बैंकिंग यूपीआई से आप अपना जो पेमेंट है वो कर सकते हैं। जिस जो भी आपके पास जो भी हो, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, तो आप अपने जो कार्ड से, नेट बैंकिंग कार्ड से आप पेमेंट करेंगे। जैसे आप पेमेंट करेंगे, ओके, जो भी ओटीपी एंटर करेंगे, ओटीपी आएगा, ओटीपी सबमिट करेंगे। उसके बाद जैसे आप पेमेंट कर देते हो तो आपको 10 मिनट तक वेट करना है फ्रेंड्स। ओके, यहाँ पर सॉरी फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर 1 मिनट तक वेट करना है, क्योंकि फ्रेंड्स 1 मिनट बाद ऑटोमेटिक आपको प्रिंट वाले ऑप्शन पर लेके जाएगा। ओके, जैसे आपके जो पैसे कटेंगे, ओके, जो यहाँ पर बात करूँ इनकी तो चौबीस सौ रुपये कटेंगे बी एस डब्ल्यू वाले के लिए। यहाँ की बात करूँ, रजिस्ट्रेशन की बात करूँ तो यहाँ पर सौ रुपये कटेंगे। जैसे आप एडमिशन लेंगे तो उस टाइम आपके चौबीस सौ रहेंगे, तो सिर्फ रजिस्ट्रेशन के आपके सौ रुपये यहाँ पर कट जाएंगे।
ओके, अब हम एम एस डब्ल्यू की ओर चलते हैं। ओके, ये बी एस डब्ल्यू की बात हो गई, बी एस डब्ल्यू का एडमिशन कैसे करना है, इसके रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस मैंने आप लोगों को दिखा दी है। तो आप इस प्रकार से अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो बी एस डब्ल्यू का करेंगे। अब हम चलते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एम एस डब्ल्यू कार्यक्रम 2023 एम एस डब्ल्यू का रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पर देखिए सेकंड ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, पंजीयन हेतु। ओके, यहाँ पर नवीन पंजीयन वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करना है। इस प्रकार से यहाँ पर हम एम एस डब्ल्यू का एडमिशन करेंगे। यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो आपने B A, B S C, B com किसी भी सब्जेक्ट से कर रखा है, आप यहाँ पर एडमिशन एम एस डब्ल्यू का ले सकते हैं। यहाँ पर सेम प्रोसेस है, आपका नाम एंटर करेंगे, वही नाम एंटर करेंगे जो आपकी टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और ग्रेजुएशन की मार्कशीट में है, सेम नाम एंटर करेंगे। आपके पास जो आधार कार्ड में है वो नाम एंटर मत करना। ओके, जो आपकी मार्कशीट में है वह नाम डालिएगा। माता का नाम, पिता का नाम सेम वही जो आपकी मार्कशीट में है। उसके बाद यहाँ पर जन्म दिनांक एंटर करेंगे, कैलेंडर वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करके अपने जन्म दिनांक है सिलेक्ट कर लीजिए। मेल फीमेल जो भी हो, महिला पुरुष सिलेक्ट कीजिएगा। श्रेणी वाले ऑप्शन पर जो आपके कास्ट है वो सिलेक्ट कीजिएगा। ई डब्ल्यू एस श्रेणी में आते हो तो हाँ करिएगा, वरना नो करिएगा। आधार क्रमांक घोषित वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना आधार क्रमांक नंबर एंटर करेंगे। मतदाता पहचान पत्र क्रमांक वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर अपना जो मतदाता नंबर है वो एंटर करेंगे। समग्र आईडी नंबर यहाँ पर दर्ज करेंगे। क्या आप विकलांग हैं तो विकलांग वाले ऑप्शन पर दर्ज करेंगे। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी एंटर करेंगे, मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे। ओके, अपना पत्राचार पता स्थायी जो है वो एंटर करेंगे, पिन कोड नंबर डालेंगे। पत्राचार स्थायी पता में आपको पुराना जो एड्रेस है वो डालना है। आपका संभाग सिलेक्ट करना है, इस प्रकार से जो भी संभाग है, जिला सिलेक्ट कर लेना है, विकास खंड सिलेक्ट कर लेना है। ओके, ग्राम पंचायत सिलेक्ट करना है, जो भी हो आपकी ग्राम पंचायत। और उसके बाद आपका गांव का नाम सिलेक्ट करना है, इस प्रकार से जो भी आपका गांव का नाम हो। ओके, उसके बाद उच्चतम क्वालिफिकेशन यहाँ पर जो आपने कर रखी है, graduation, B A, B S C, B com जो भी है, यहाँ पर इस प्रकार से आप सिलेक्ट करेंगे। इस प्रकार से सब्जेक्ट पहले आप सिलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी डिग्री कर रखी है, बी ए, बी एस सी, यहाँ पर कौन से सब्जेक्ट से कर रखी है वो सब्जेक्ट सिलेक्ट करेंगे। महाविद्यालय का नाम एंटर करेंगे। उत्तीर्ण वर्ष जब भी आपने पास करी है आपको मार्कशीट में देखने को मिल जाएगा, उत्तीर्ण कब करिए वो उत्तीर्ण वर्ष आप एंटर करेंगे, प्रतिशत एंटर करेंगे। ओके, प्रतिशत एंटर करने के बाद यहाँ पर रोल नंबर डाल देंगे। ओके, और यहाँ पर देखिए क्या आप स्वयं सेविक संगठन के प्रतिनिधि है तो आपको यहाँ यस करना है, वरना नो कर दीजिएगा। संस्था का नाम एंटर करेंगे अगर हो तो। फर्स्ट यहाँ पर अनुभव क्रमांक स्वयं का फ़ोटो अपलोड करना है यहाँ पर आप लोगों को, और यहाँ पर आपने जो ग्रेजुएशन कर रखी है उसकी मार्कशीट अपलोड करना है, जाति प्रमाण पत्र अपलोड करना है, ये सारी अटैच वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपलोड कर देना है। उसके बाद आप जहाँ भी कोर्स करना चाहते हैं वहाँ पर संभाग का नाम, जिला, ब्लॉक का नाम इस प्रकार से सिलेक्ट कर लीजिएगा। ओके, जहाँ भी आप करना चाहते हैं। उसके बाद कैप्चा फिल करेंगे और फाइनली सबमिट बॉक्स पर क्लिक करेंगे और इस प्रकार से आप यहाँ पर सबमिट करेंगे फॉर्म को। आपके पास एक रजिस्ट्रेशन नंबर है, वो प्रिंट है, आ जाएगी, आपको देखने को मिलेगी। फ्रेंड्स, आप लोगों को मैंने बता दिया है किस प्रकार से आप लोगों को B S W M S W का जो एडमिशन है वो यानी कि पंजीयन है किस प्रकार से करना है। आप जैसे ही फाइनल सबमिट करेंगे तो आपके पास सौ रुपये है वो बैंक अकाउंट से कट जाएंगे। आपको प्रिंट आउट लेने के लिए दो मिनट का वेट कर लेना है ज़रूर, क्योंकि दो मिनट के बाद ही आपको ऑटोमेटिक प्रिंट वाले ऑप्शन पर पहुंचा देगा, जिसमें आप प्रिंट आउट डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपका पेमेंट फेल होता है तो आपको क्या करना है उसकी डिटेल भी यहाँ पर दे रखी है। आपको प्रिंट कैसे डाउनलोड करनी है, मान लीजिए कि अगर आपकी प्रिंट नहीं निकली तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आवेदन रसीद प्राप्त करनी है तो क्लिक करें, और इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करके यहाँ पर आपको क्या करना है, जो आपको पंजीयन नंबर मिले हैं आपके पास एक मोबाइल फ़ोन में भी आ जाएगा फ्रेंड्स। अगर प्रिंट नहीं आती तो आपको पंजीयन नंबर एंटर करना है, यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है और सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से अपनी रसीद से और डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके, तो रसीद इस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे नीचे आपको रसीद का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आप रसीद वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी जो रसीद है और डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, ये चीज़ें आप देख लीजिएगा। अब ऑर्डर डिटेल है, अगर आप मान लीजिए कि आपका पेमेंट फेल होता है तो इनमें क्या करना है उसकी जानकारी भी यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, जैसे कि यहाँ पर ऑर्डर डिटेल है, यहाँ पर आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है, आप कभी भी आप तो इसके एडमिशन चलेंगे फ्रेंड। यहाँ पे देखिए प्रथम चरण बाईस जून तक है, बाईस जून के बाद इसकी डेट है और बढ़ जाएगी, आप कभी भी एडमिशन ले सकते हैं B S W M S W का। ओके, यहाँ पर देखिए कुछ अगर आपके पास यहाँ पर देखिए पाठ्यक्रम में प्रवेश तो नवीन उम्मीदवार अपना रजिस्ट्रेशन शुल्क जमा कर अपने रजिस्ट्रेशन को सुनिश्चित करेंगे। इसके बाद एक न्यू लिस्ट निकाली जाएगी जो आपकी मेरिट लिस्ट रहेगी। उसके बाद आपको क्या करना, यहाँ पर देखिए भुगतान करते समय यदि किसी कारणवश भुगतान फेल हो जाता है तो उम्मीदवार को पुनः आवेदन करना होगा। भुगतान फेल होने की स्थिति में पेमेंट भुगतान बैंक अकाउंट में सात दिन के अंदर अंदर आपके खाते में वापस पहुंच जाएगा। अगर भुगतान फेल हो जाता है तो आपको दोबारा रजिस्ट्रेशन करना है और पेमेंट करनी है। अगर आपका पेमेंट कट गया है तो सात दिन के अंदर आपका जो पेमेंट है वापस आ जाएगा।
ओके, रसीद रजिस्ट्रेशन रसीद की प्रतिलिपि प्राप्त करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन की प्रिंट है वो डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद एक लिस्ट निकलेगी फ्रेंड्स, वो लिस्ट पूरी निकल आएगी। उसके बाद आपका जो एडमिशन है, इसके बाद आप किस प्रकार से लेंगे, आपको कहीं कॉलेज में जाने की आवश्यकता नहीं है। ओके, आपका एक प्रश्न आता है कि सर क्या हमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉलेज जाना पड़ेगा? फ्रेंड्स, आपको कॉलेज जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। जब भी बाद में इसका कोर्स स्टार्ट होगा, जब भी हफ्ते में आप एक, ओके, महीने में एक बार जब भी आप संडे जाएंगे क्लास, तो जब भी उनकी एक फ्रेंड्स जो तारीख दे रखी होगी कि आपको इस तारीख को आपको डॉक्यूमेंट्स लेकर आना है, तो वो उस दिन आप लेकर चले जाइएगा। ओके, मैं अपना ये वीडियो यहीं समाप्त करूँगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you friends.